अर्ज किया है, वो तुम्हें डी पी दिखाकर गुमराह करती रहेगी, वो तुम्हें डी पी दिखाकर गुमराह करती रहेगी, मगर तुम आधार कार्ड पर बने रहना। Welcome back दोस्तों। जिंदगी हंसने हंसाने का काम है, जिंदगी हंसने हंसाने का काम है, और आज का ये स्पेशल एपिसोड शायरी के नाम है। तो चलिए शुरू करते हैं कॉमेडी मुशायरा। दोस्तों, मोहब्बत में धोखा खाए हुए आशिकों के लिए एक शेर अर्ज कर रहा हूँ। ये आशिक बेचारे अपने महबूबा के चक्कर में अपना सारा पैसा लुटा देते हैं। तो ऐसे कंगाल आशिकों के लिए ये दो लाइनें गौर फरमाइएगा कि काश की मोहब्बत का इंश्योरेंस हो पाता, काश की मोहब्बत का इंश्योरेंस हो पाता, प्यार करने से पहले प्रीमियम भरवाया जाता, प्यार में वफा मिली तो ठीक, वरना बेवफाओं पे जो लुटाया है उस पैसे का क्लेम तो मिल जाता। मुझसे किसी ने पूछा कि क्या आपने भी कभी किसी से प्यार किया है? तो मैंने कहा हाँ किया था, लेकिन टेक्निकल एरर की वजह से वो मेरी नहीं हो सकी और मेरी प्रेम कहानी शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो गई। तो सामने वाले ने पूछा कैसे? मैंने कहा मेरे प्यार का भी क्या अजीब एंडिंग था, मेरे प्यार का भी क्या अजीब एंडिंग था। मैंने उसे प्रपोज किया व्हाट्सएप पे, लेकिन वो मैसेज उसकी शादी तक पेंडिंग था। दोस्तों, ताजमहल प्यार का प्रतीक है, प्यार की निशानी है, लेकिन किसी टपोरी ने ट्रेन के टॉयलेट में ताजमहल पे ही एक शेर लिख दिया था। गौर फरमाइए कि ताजमहल किसी के लिए अजूबा है तो किसी के लिए प्यार का एहसास है। ताजमहल किसी के लिए अजूबा है तो किसी के लिए प्यार का एहसास है। हमारे तुम्हारे लिए तो बकवास है, क्योंकि रोज़ बदलती हमारी मुमताज़ है। दिल में छुपा रखी है मोहब्बत किसी काले धन की तरह, दिल में छुपा रखी है मोहब्बत किसी काले धन की तरह, खुलासा नहीं करता हूँ इसलिए कि कहीं हंगामा ना हो जाए। वैसे काले धन की बात ही हुई है तो मैं आपको याद दिला दूं कि दो हज़ार चौदह में हमसे कहा गया कि काला धन आपकी अकाउंट में जमा हो जाएगा। फिर दो हज़ार पंद्रह में कहा गया कि काला धन आ रहा है, और दो हज़ार सोलह में कहा गया काला धन आप ही के पास है, इकतीस दिसंबर तक जमा करवा दीजिए। पैदल चलने से अगर चर्बी कम होती है तो हाथी का वजन कम क्यों नहीं होता? दूध पीने से अगर सेहत बनती है तो बिल्लियां आज तक वैसी की वैसी क्यों है? जल्दी उठने से, सुबह जल्दी उठने से अगर तरक्की होती है तो पेपर बांटने वाला भाई ऑडी में क्यों नहीं घूमता? अब देखो, बताना मेरा काम था, आप जितने देर भ्रम में ना रहो उतना आपके लिए सही है। अब आप पूछो कि ये मुझसे किसने कहा? बाबा रामदेव के छोटे भाई बाबा आरामदेव ने।
बाबा से याद आया, एक और बाबा है, निर्मल बाबा, वही कृपा वाले। तो एक दिन एक आदमी निर्मल बाबा के पास गया और बोला, बाबा एक लड़की के जब भी मैं करीब जाता हूँ वो मुझसे दूर भाग जाती है, ऐसा क्यों होता है? तो बाबा ने बड़े प्यार से बोला, बेटा किसी भी लड़की के पीछे पड़ना हो तो हाथ धोकर ना पड़े, मुंह धोकर पड़े, क्या पता कृपा वहीं रुकी होगी। इसे कहते निर्मल बाबा का बड़ा उपाय। दोस्तों, आदमी कभी कभी कोई ऐसी चीज़ बोल जाता है जो बाद में उसके लिए मुसीबत बन जाती है। एक आदमी ने एक मिस्त्री को अपने घर बुलाया और उसे कहा, देखो एक बेड बनवाना है, ज़रा मजबूत बनाना, क्योंकि मेरा बेटा मेरी बहू के साथ इसके ऊपर सोएगा, समझे? तो मिस्त्री ने भी बड़े जोश में आके बोल दिया, अरे साहब बिल्कुल ही टेंशन मत लीजिए, आपका बेटा तो क्या पूरा मोहल्ला भी आपका बहू के साथ सोएगा ना तो भी नहीं टूटेगा। बेचारा मिस्त्री अनजाने में बोल गया, बेड का तो पता नहीं लेकिन अपनी हड्डी जरूर तुड़वा ली। शेरो शायरी से मुझे याद आया, मेरे एक दोस्त है अनवर मुरादाबादी। एक दिन मुझे पता चला कि वो हॉस्पिटलाइज्ड हो गए। मैं उनसे मिलने गया, देखा अनवर भाई की हालत ख़राब, हाथ पैर टूटे हुए, बहुत सारी मार लगी हुई है। मैंने कहा अनवर भाई ये सब कैसे हुआ? तो अनवर भाई ने मेरी तरफ गर्दन उठा के देखा और बोले, अर्ज किया है आ। मैंने कहा अनवर भाई इरशाद संभालिए। तो बोले, बैठ के महबूबा के जुल्फ़ों के साए में ऐसा जोश आया। मैंने कहा वेरी गुड, आगे क्या? बोले बैठ के महबूबा की जुल्फ़ों के साए में ऐसा जोश आया। मैंने कहा अनवर भाई समझ गया, मुशायरे में नहीं है, हॉस्पिटल में है, आगे बोलिए। बोले बैठ के महबूबा की जुल्फ़ों के साए में ऐसा जोश आया, उसके बाप ने मुझे देख लिया और सीधा आई सी यू में होश आया। दोस्तों तब मुझे पता चला कि अनवर भाई शेर अर्ज नहीं कर रहे थे, अपनी हालत बयां कर रहे थे। प्यार में ये सब तो चलता ही है। अच्छा, प्यार से मुझे याद आया, लव और अरेंज मैरिज में एक खास फर्क होता है, आपको तो मालूम ही होगा, नहीं होगा तो मैं बताता हूँ कि लव मैरिज में आप अपनी गर्लफ्रेंड से शादी कर सकते हैं, लव मैरिज में आप अपनी गर्लफ्रेंड से शादी करते हैं और अरेंज मैरिज में किसी और की। बचपन में खरगोश और कछुए की कहानी तो सबने सुनी होगी, जिसमें कछुए ने खरगोश को हरा दिया था। लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई। थोड़ा बड़ा होने पर खरगोश हाथ में बम लिए चिड़ियाघर में घुस गया और जोर से चिल्ला के बोला, तुम सबके पास यहाँ से बाहर निकलने के लिए सिर्फ एक मिनट का टाइम है। खरगोश की बात सुन के कछुआ सामने आया और बोला, साले सीधा क्यों नहीं बोलता कि मैं ही टारगेट हूँ, बचपन का बदला लेने आया है तू।
लोग अपना धंधा चलाने के लिए क्या कुछ नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी की पंक्चर की दुकान है, वो रास्ते पे कील फेंक देता है ताकि कोई गाड़ी वहाँ से गुजरे और उसमें कील घुस जाए और इसका काम निकल पड़े। ऐसे ही एक दिन एक महिला एक सांड को हलवा पूड़ी खिला रही थी। एक सज्जन वहाँ से गुजर रहे थे, उन्होंने देखा, उनको शक हुआ कि शायद ये महिला सांड को गाय समझ बैठी है। वो उसके पास गए और बोले, अरे बहन जी, ये जो आप खिला रहे हो ना, ये गाय नहीं है, सांड है, और आपको मालूम नहीं है दिन में तीन चार लोगों को सींग मार के इनकी हड्डी तोड़ देता है। तो महिला ने बड़ी शांति से जवाब दिया कि भाई साहब, मुझे पता है ये गाय नहीं सांड है और ये लोगों की हड्डियाँ तोड़ता है, लेकिन शायद आपको पता नहीं कि मेरे पति हड्डियों के डॉक्टर है और उनका दवाखाना इसी सांड की वजह से चलता है। दोस्तों, इस लॉकडाउन के चलते सबकी हालत ख़राब हो गई है, सबके धंधे बंद हो गए। ऐसे ही एक शायर भाई साहब थे हमारे, उनका भी धंधा बंद हो गया। अब गरीबी से तंग आकर वो डाकू बन गए और एक दिन बैंक लूटने चले गए। जैसे अंदर घुसे, बोले, अर्ज किया है, जो तुम्हारी तकदीर में है वही मिलेगा और हैंड्स अप, कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा।
I like it.
फिर कैशियर के पास गए, कैशियर से बोले, मेरी आंखों से मेरी आंखों से कुछ ख्वाब तुम निकाल लो और जो भी तुम्हारे पास है मेरी इस बैग में डाल दो। बहुत कोशिश करता हूँ तेरी याद भुलाने की, बहुत कोशिश करता हूँ तेरी याद भुलाने की, कोई कोशिश नहीं करेगा पुलिस को बुलाने की। Hands up. फिर जाते जाते कहा, भुला दे मुझे ए दोस्त, क्या जाता है तेरा, भुला दे मुझे ए दोस्त, क्या जाता है तेरा, मैं गोली मार दूंगा अगर पीछा किया मेरा। और जैसे बाहर निकला, पुलिस ने पकड़ लिया। अब पुलिस वाला भी शायर था, वो बोला, ओ घोड़ी पे बैठकर दूल्हा आया है पहनकर सहरा, बुआ ओ पकड़ा गया गुरु तू, अब सोच क्या होगा तेरा। दोस्तों, कैसा लगा आज का ये एपिसोड? हमारी ये छोटी सी कोशिश थी आपको हंसाने की। तो हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और स्वस्थ रहते हुए हमारे इस एपिसोड को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। अब तक नहीं किया है तो SUBSCRIBE कीजिए और बेल बटन दबाना मत भूलिएगा। नेक्स्ट एपिसोड में जल्दी मिलते हैं।